आज की जो कथा है उसमें गरुड़ जी पूछते हैं भगवान विष्णु से कि सुकृतियों के शरीर दाह करने का विधान बताइए, किस विधि से जलाया जाए और यदि उसकी स्त्री सती हो तो उसकी महिमा भी कहिए। भगवान कहते हैं कि हे गरुड़ सुनिए, ऊर्ध्वदैहिक की वह सब विधि कहता हूँ, जिस विधि को करके पुत्र और पौत्र पितृ ऋण से छूट जाते हैं। बहुत दान देने से क्या है, केवल माता पिता की अंत्येष्टि क्रिया करने से पुत्र अग्नि अष्टोम यज्ञ के समान फल पाता है। माता या पिता के मरने के बाद शोक को त्याग कर सब पापों की शांति के लिए सब भाइयों के साथ पुत्र को मुंडन कराना चाहिए। माता पिता के मरने पर जो पुत्र मुंडन नहीं कराता है वह संसार रूपी समुद्र से उतारने वाले पुत्र कैसे जाना जा सकता है। इसलिए पुत्रों को मुंडन अवश्य कराना चाहिए। <clears throat> नख और कांख के बालों को न कटाना चाहिए। फिर भाइयों के साथ स्नान करके धुले हुए वस्त्र पहनना चाहिए। फिर ताजा जल लाकर मृतक शरीर को स्नान करावे और चंदन माला और गंगा जी की मृतिका से सुशोभित करे। फिर से नए वस्त्रों से ढककर अपसभ्य हो नाम और गोत्र का उच्चारण कर मृत्यु के स्थान में सब नाम से दक्षिणा सहित पिंड देवे। इससे वहां की भूमि और वहां के अधिष्ठाता देव प्रसन्न होते हैं। द्वार पर पान्य के नाम से पिंड देना चाहिए। उससे भूतों की गणना में प्राप्त दुर्गत नामक जीव बाध्य बाधा नहीं करते हैं। इसके पीछे परिक्रमा करके पुत्र वधु आदि उसको पूजा करे। अन्य बंधुओं के साथ कंधा लगाना चाहिए। जो अपने पिता को कंधे पर घर धरकर श्मशान में ले जाता है वह पुत्र पग पग पर अश्वमेध जग का फल पाता है। पिता ने सदा कंधे पर, पीठ पर और गोद में लेकर पुत्र का लालन पालन किया था। उस ऋण से पुत्र तभी छूटता है जब वह अपने मरे हुए पिता को कंधे पर ले जाता है। इसके पीछे आधे मार्ग में जाकर जमीन को साफ कर जल छिड़क कर सबको विश्राम करावे और स्नान कराकर उस भूत संज्ञक के लिए पिंडदान देवे। इससे पिशाच, राक्षस और यज्ञ आदि जो सब दिशाओं में स्थित हैं वे उस होम करने योग शरीर को अशुद्ध नहीं कर सकते। फिर श्मशान में ले जाकर उत्तर मुख स्थापन करें। वहां शरीर को जलाने के लिए स्थान साफ करें। पहले उस भूमि को झाड़कर गोबर से लीपे, उस पर वेदी बनाकर कुशा से अनामिका और अंगूठा द्वारा तीन रेखा करे और उसी क्रम से रेखाओं से मिट्टी निकालकर जल को छिड़के। फिर विधि पूर्वक अग्नि स्थापन करें। पुष्प अक्षतों के करव्याद संज्ञक देवता का पूजन कर लोम भय स्वाहा, त्वग् भय स्वाहा, मज्ज भय स्वाहा इत्यादि अनुवाक के वेद मंत्रों से विधि पूर्वक होम करे। फिर प्रार्थना करे कि तुम भूतों के पालक और जगत की जोनी हो, इसलिए मरे हुए सांसारिक जीव को स्वर्ग में भेजिए। इस प्रकार अग्नि की प्रार्थना करके वहां चंदन, तुलसी, ढाक और पीपल की लकड़ियों से चिता बनाए। उस चिता पर मुर्दे को रखकर उस प्रेत के नाम से सबके हाथ दो पिंड देवे। चिता छोड़ने के बाद से प्रेत संज्ञा हो जाती है। प्रेत कर्म के जानने वाले कोई कोई साधक नाम से, मृतक के नाम से अथवा प्रेत के नाम से चिता पर पिंड देते हैं। इस प्रकार पांच पिंडों से शव में आहुति पाने की योग्यता होती है। ऐसा न करने से पूर्वोक्त राक्षस राक्षस आदि विघ्न करते हैं। प्रेत के लिए पिंड देकर तृण शरपत आदि में अग्नि लेकर पुत्र अग्नि देवे, परंतु पंचक में दाह न करे। जो पंचकों में मरता है वह गति नहीं पाता है। पंचक में मरे हुए का दाह नहीं करना चाहिए। दाह से अन्य की मृत्यु होती है। धनिष्ठा के आधे लेकर रेवती के अंत तक पांच नक्षत्र संज्ञक है। ये दाह के योग्य नहीं है। यदि दाह करे तो अशुभ होता है। इन पूर्वोक्त पांच नक्षत्रों में मरने से उसके घर में हानि होती है अथवा उसके पुत्रों या गोत्र वालों में कुछ विघ्न हो जाता है। अथवा <clears throat> इन नक्षत्रों में दाह करना ही हो तो विधि पूर्वक करे। सब दोषों की शांति के लिए उस दाह की विधि तुमसे कहता हूँ। हे गरुड़, कुशा के चार पुतले बनाकर और उन नक्षत्रों से अभिमंत्रित कर सबके पास उन पुतलों को रख दे। फिर नक्षत्रों के मंत्रों से होम करके प्रेताजयत उस प्रेत का नाम संपुटित कर होम करे। फिर उन उन पुतलों के साथ उसका दाह करे। इसके पश्चात सपिंडन श्राद्ध के दिन पुत्र विधि से पंचक शांति करे। दोषों की शांति के लिए तिलों का पात्र सोना, चांदी, रत्न और घी से भरा हुआ कांसा का पात्र देवे।
इस प्रकार की शांति की विधि करके जो चाह करता है उसको विघ्न नहीं होता और प्रेत की गति हो जाती है। इस प्रकार पंचक में दाह होता है। पंचक न हो तो केवल मृतक का दाह होता है। अगर उसकी स्त्री सती होना चाहे तो उसका भी उसके साथ दाह करे। उसकी यह विधि है कि पति के हित में तत्पर पतिव्रता स्त्री जब पति के साथ ही जाना चाहे तो वह स्नान करे, फिर कुमकुम, अंजन और उत्तम वस्त्र आभूषण को धारण कर ब्राह्मणों को तथा अपने कुटुंबियों को दान देवे। फिर गुरु को नमस्कार कर मकान से बाहर निकले और मंदिर में जाकर भगवान को शक्ति से प्रणाम करे। वहां सब आभूषणों को समर्पण कर नारियल लेवे और लज्जा तथा मोह छोड़कर श्मशान में आवे। वहां सूर्य को नमस्कार कर चिता की परिक्रमा करे और चिता की फूलों की शेष समझकर उस पर चढ़े और अपनी गोदी में पति को सुलावे। अपने सखियों को नारियल देकर चिता जलाने की आज्ञा देवे। अग्नि को गंगाजल के समान शीतल समझकर शरीर को जलावे। यदि स्त्री गर्भिणी हो तो पति के साथ शरीर को न जलावे, किंतु बालक होने के बाद उसका पालन पोषण कर सती होवे। जो पति के शरीर को लेकर स्त्री अपने शरीर जलाती है तो अग्नि उनके अंगों को ही जलाती है, परंतु उसकी आत्मा को पीड़ा नहीं देती। जैसे अग्नि में धौकी हुई धातुओं का मल जाता है, उसी प्रकार अमृत तुल्य अग्नि से सती अपने पापों को जला देती है। जैसे शपथ आदि में शुद्ध सत्य और धर्म युक्त मनुष्य गर्भ से लोहपिंड से कभी नहीं जलता है, वैसे ही पतियुक्त स्त्री कभी नहीं जलती है। अर्थात अर्थात जलने में कष्ट नहीं होता, परंतु मृत पति की अंतरात्मा के साथ उसकी आत्मा मिल जाती है। जब तक स्त्री अपने शरीर को पति के साथ अग्नि में नहीं जलाती है, तब तक वह स्त्री शरीर से कभी नहीं छूटती है। इसलिए सब प्रकार यत्न करके मन, वचन और कर्म से अपने पति की सेवा करे और मरने पर उसी के साथ सती हो जाए। पति के मर जाने पर जो स्त्री पति के साथ अग्नि में जल जाती है, अरुंधति के समान होकर स्वर्ग लोक में निवास करती है। वहां स्वर्ग में पति से भी अधिक शोभा वाली वह स्त्री अप्सरागणों से पूजित होकर तब तक पति के साथ रमन करती है जब तक चौदह इंद्र राज करते हैं। जो स्त्री पति के साथ सती होती है, वह माता पिता और जहाँ ब्याही गई है, इन तीनों को पवित्र करती है। साढ़े तीन करोड़ बाल जो मनुष्य के शरीर में होते हैं, उतने ही वर्ष तक पति के साथ स्वर्ग में आनंद करती है। फिर सूर्य के तुल्य प्रकाश मान विमान में बैठकर पति के साथ रमन करती है और जब तक सूर्य और चंद्रमा है तब तक पति के लोक में निवास करती है। फिर बड़ी आयु वाला होकर निर्मल कुल में जन्म लेती है वह पतिव्रता स्त्री। फिर उसी पति को पाती है जो स्त्री क्षण मात्र के दाह के दुख से ऐसे सुख छोड़ देती है, वह मूर्खा स्त्री जन्म भर विरह की अग्नि से जला करती है। इसलिए पति को शिव रूप जानकर उसके साथ शरीर को जलावे। हे गरुड़, यदि स्त्री सती न हो तो केवल उस शव को जलाए, आधा दग्ध होने पर अथवा पूरा दग्ध होने पर सबका मस्तक फोड़े। गृहस्थियों का काट से और यतियों का मस्तक नारियल से तोड़ना चाहिए। पितृलोक की प्राप्ति के लिए उसकी कपाल क्रिया करके पुत्र इस मंत्र से घी की आहुति देवे की, हे पावक, तुम वासुदेव भगवान से उत्पन्न हुए हो, इससे यह तुमसे फिर उत्पन्न होवे। स्वर्ग के लिए यह तुम्हारे में हवि रूप ही इससे तुम प्रज्वलित हो। इस प्रकार मंत्र से तिलयुक्त घी की आहुति देकर बहुत जोर से रोना चाहिए, इससे मृतक को सुख होता है। दाह होने के पीछे स्त्रियों को स्नान करना चाहिए, उसके बाद पुत्रादि पुरुषों को स्नान करना चाहिए। फिर नाम और गोत्र का उच्चारण कर तिल जल की अंजलि देवे, फिर नीम के पत्ते चबावे और मृतक के गुणों का बखान करे। आगे आगे स्त्रियां और पीछे पीछे पुरुष घर आवे। घर पर आकर फिर स्नान करे और गौ ग्रास देवे। पतल में भोजन करे परंतु घर का अन्न न खावे। बाजार से सामान मंगवा कर बनवाना चाहिए। फिर मृतक की जगह को लीप कर बारह दिन तक रात दिन दक्षिणाभिमुख दीपक जलावे। हे गरुड़, सूर्य अस्त होने पर श्मशान अथवा चौराहे पर तीन दिन तक मिट्टी के पात्र में दूध और जल देवे। कच्चे मिट्टी के पात्र को दूध और जल से भरकर डोरे से बंधी हुई तीन लकड़ियों पर धरे और यह मंत्र पढ़े। शमशान की अग्नि से जले हो और भाई बंधु से त्यागे गए हो, इसलिए यह बल और यह दूध है। जल में स्नान करो और दूध पियो। अग्निहोत्र वाले पुरुषों का चौथे दिन और अग्निहोत्र रहितों का तीसरे या दूसरे दिन विरोध रहित अस्थि संचय करे। उसकी विधि यह है कि श्मशान भूमि में जाकर स्नान कर पवित्र होवे और ऊन का सूत्र लपेट कर पवित्री पहिरे। फिर श्मशान में रहने वाले भूत प्रेतों के लिए यमाय त्वा इस मंत्र से पुत्र मांस की बलि देवे, मांस के स्थान पर उड़द चावल की बलि देते हैं, फिर तीन परिक्रमा करे। हे गरुड़, फिर चिता के स्थान पर दूध छिड़क कर फिर जल छिड़के और अस्थियों को उठावे। उनको ढाक के पत्तों में रखकर दूध और जल से धोवे, फिर उनको मिट्टी के पात्र में रखकर विधि से श्राद्ध करे। तिकोना मंडल बनाकर गोबर से लीपे और दक्षिणाभिमुख होकर तीनों दिशाओं में तीन पिंड देवे। फिर चिता की भस्म इकट्ठी करके वही तिपाई रखे, फिर उस पर जल से भरा हुआ खुले मुख का घट स्थापन करे। फिर चावल पकाकर उसमें दही, घी और मिष्टान मिलावे और विधि से प्रेत के लिए जल के साथ उसकी बलि देवे। हे गरुड़, उत्तर दिशा में दस पांच कदम चलकर एक गड्ढा खोदे और उसमें उन अस्थियों को रखे, फिर उसके ऊपर दाहा त्रिनाशक पिंड देवे। तदंतर गड्ढे से उस अस्थि पात्र को निकालकर जलाशय के पास ले जाए, जहां दूध और जल से बार बार हड्डियों को धोकर चंदन या अधिकतर कुमकुम से उनको धोए। फिर संपुष्ट या थैली में रखकर हृदय और मस्तक में लगाकर परिक्रमा करके गंगा जी में छोड़ देवे। दस दिन के भीतर जिसकी हड्डियां गंगा जी में डूब जाती है उसका ब्रह्मलोक से फिर आना नहीं होता, अर्थात वह सदा ब्रह्मलोक में निवास करता है। जितने वर्ष तक मनुष्य की हड्डियां गंगा जल में रहती है, उतने हजार वर्ष तक वह स्वर्गलोक में आनंद करता है। गंगा जल को की लहरों को छूकर पवन जब मृतक को छूता है तभी उसके सब पाप शीघ्र छूट जाते हैं। भागीरथी जी अपने पूर्व पुरुषों के उद्धार के लिए बड़ी कठिन तपस्या से गंगा देवी की।